Hello traders, welcome back to my channel the MarketVerse. आज की इस वीडियो में ट्रेडर्स हम लोग कुछ बेहतरीन intraday स्टॉक के एनालिसिस को डिस्कस करने वाले हैं, जिसे आप लोग कल के लिए अपने वॉच लिस्ट में ऐड करके रख सकते हैं और कल जिन स्टॉक्स के अंदर पोटेंशियली हम लोग को कोई भी ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन देखने के लिए मिल सकता है। लेकिन उससे पहले ट्रेडर्स हमेशा की तरह हम लोग सबसे पहले उन स्टॉक्स को डिस्कस कर लेते हैं जिसकी एनालिसिस मैंने आप लोगों के साथ फ्राइडे के intraday सेशन के लिए शेयर किया था। तो फ्राइडे के दिन ट्रेडर्स हम लोग को आठ intraday स्टॉक के अंदर एंट्री प्लान करने का मौका मिला था, जिसमें से इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस में हम लोग देख सकते हैं कि एक अच्छा खासा ब्रेकआउट आने के बाद में ये हमारे सारे टारगेट्स को अचीव किया है। इसके बाद हम लोग को एनएलसी इंडिया के अंदर भी एक बहुत ही शानदार ब्रेकडाउन देखने का मौका मिला। Then after retesting के बाद में ये भी अपने सारे टारगेट्स को अचीव करते हुए नजर आया है। महिंद्रा एंड महिंद्रा फाइनेंस भी हमारे लिए एक प्रॉफिटेबल intraday ट्रेड साबित हुआ था। इसी तरह से ट्रेडर्स आरती इंडस्ट्रीज के अंदर भी हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही शानदार ब्रेकडाउन आने के बाद में एक कंटिन्यूअस रैली यहाँ पर होते हुए नजर आया है। इसके साथ साथ ट्रेडर्स मैंने आप लोगों के साथ एलआईसी का भी चार्ट एनालिसिस शेयर किया था और यहाँ पर हम लोगों ने दोनों डायरेक्शन में अपने ट्रेड को प्लान किया हुआ था। हम लोग को यहाँ पर ब्रेकआउट देखने का मौका मिला और उसके बाद आप लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही बेहतरीन रैली इसके अंदर भी जनरेट होते हुए नजर आया है। एकमात्र लूजिंग intraday स्टॉक हमारे लिए था करूर वैश्य बैंक, क्योंकि इसके अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि ब्रेकडाउन आने के बाद में ये हमारे टारगेट को अचीव नहीं कर पाया और यहाँ पर हमारा एक स्टॉप लॉस हिट हो गया। तो करूर वैश्य बैंक हमारे लिए एक लूजिंग intraday ट्रेड साबित हुआ था फ्राइडे के दिन। इसके साथ साथ ट्रेडर्स एशियन पेंट के अंदर भी मैंने आप लोगों को बताया था कि डबल थ्री सेवन थ्री के नीचे में हम लोग इसको सेल कर सकते हैं और आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर भी एक अच्छा खासा ब्रेकडाउन आने के बाद में हम लोग को एक बेहतरीन फॉल होते हुए नजर आया है। इसके साथ साथ ट्रेडर्स हम लोग कोचिन शिप के अंदर भी अपनी एंट्री को प्लान कर सकते थे। यहाँ पर भी हम लोग को एक बहुत ही शानदार ब्रेकआउट देखने का मौका मिला था और हमारा जो फर्स्ट टारगेट था उसको ये बहुत ही सक्सेसफुली अचीव भी कर लिया था। और इसके बारे में ट्रेडर्स मैंने आप लोगों को अपने फ्री टेलीग्राम चैनल पर अपडेट भी प्रोवाइड किया था कि जितने भी लोग कोचिन शिप के अंदर अपने ट्रेड को होल्ड किए हुए हैं या फिर अपने फर्स्ट टारगेट पर प्रॉफिट को बुक नहीं किए हुए हैं वो लोग इस ट्रेड से एग्जिट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर ट्रेडर्स हम लोग को उतना ज्यादा कंफर्मेशन देखने के लिए नहीं मिल रहा था। I hope traders मेरे इस अपडेट के कारण आप में से कुछ लोगों का डेफिनेटली स्टॉप लॉस हिट होने से बच गया होगा। तो ओवरऑल ट्रेडर्स आठ intraday स्टॉक के अंदर हम लोग अपनी एंट्री को प्लान कर सकते थे, जिसमें से छह intraday स्टॉक हमारे लिए प्रॉफिटेबल intraday ट्रेड साबित हुए हैं। एक intraday स्टॉक यानी कि करूर वैश्य बैंक के अंदर हमारा स्टॉप लॉस हिट हुआ है और कोचिन शिप के ट्रेड के अंदर ट्रेडर्स आइदर आप लोग थोड़े से प्रॉफिट बुक किए होंगे या फिर कॉस्ट टू कॉस्ट इसको एग्जिट किए होंगे, इसीलिए हम लोग इसको as a break even trade की तरह काउंट कर रहे हैं। तो I hope traders आप सभी लोगों को मेरी एनालिसिस के साथ साथ जो एक्यूरेसी है वो पसंद आ रही होगी। इसीलिए मैं चाहूंगा कि अगर अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। साथ ही में ट्रेडर्स अगर आप लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसके साथ साथ ट्रेडर्स आप लोग मेरे फ्री टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर भी मैं आप लोगों के साथ लाइव मार्केट में कुछ intraday अपडेट्स शेयर करता हूँ। फ्राइडे के दिन भी ट्रेडर्स तीन chart पैटर्न का एनालिसिस मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था। सबसे पहला था जिंदल स्टील, जिसके अंदर हम लोग को एक बहुत ही शानदार ब्रेकआउट देखने का मौका मिला और ब्रेकआउट के बाद में बहुत ही जल्दी ये हमारे टारगेट को भी अचीव कर गया था। सेकंड था टाटा मोटर्स। टाटा मोटर्स के अंदर ट्रेडर्स मैंने आप लोगों को क्लियरली बताया था कि पर्सनली मैं इस ट्रेड के अंदर एंट्री नहीं प्लान कर रहा हूं, लेकिन जितने भी लोग एंट्री लेना चाहते हैं वो लोग रीटेस्टिंग पर अपने एंट्री को प्लान कर सकते हैं। लेकिन ट्रेडर्स टाटा मोटर्स के अंदर हम लोग को एक फेक ब्रेकआउट देखने का मौका मिला था, क्योंकि यहाँ पर रीटेस्टिंग कैंडल का जो वॉल्यूम था वो।
वो ब्रेकआउट कैंडल के वॉल्यूम से बहुत ही ज्यादा हाई था और इसके बारे में मैंने आप लोगों को अपडेट भी प्रोवाइड किया था। लेकिन इस अपडेट पर आप लोगों के रिएक्शन देखने से पता चल रहा है कि शायद दो तीन लोगों का टाटा मोटर्स के अंदर एक स्टॉप लॉस हिट हुआ है, तो इसीलिए टाटा मोटर्स हमारे लिए लूजिंग intraday स्टॉक साबित हुआ था। लेकिन ट्रेडर्स फाइनली मेरा लास्ट intraday analysis था लॉरस लैब्स के अंदर में, जहां पर एक बहुत ही खूबसूरत सा पैटर्न हम लोग को बनते हुए नजर आ रहा था और उसके बाद ट्रेडर्स यहां पर भी हम लोग को एक बहुत ही शानदार ब्रेकडाउन देखने का मौका मिला। ब्रेकडाउन के बाद में हल्का सा कंसोलिडेशन देखने के लिए मिला और उसके बाद इसके अंदर भी एक अच्छा खासा फॉलिंग प्रेशर क्रिएट होते हुए नजर आया है। तो अगर आप में से किसी ने भी इसके अंदर अपने ट्रेड को इनिशिएट किया था तो डेफिनेटली मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो चलिए ट्रेडर्स अब हम लोग उन स्टॉक्स को डिस्कस कर लेते हैं जिसे आप लोग कल के लिए अपने वॉचलिस्ट में ऐड करके रख सकते हैं। तो सबसे पहले ट्रेडर्स हम लोग कुछ लोअर प्राइस रेंज के intraday stocks को डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद हम लोग धीरे धीरे अपने प्राइस रेंज को इंक्रीज करते हुए अपनी एनालिसिस को कंटिन्यू करेंगे। तो कल के लिए मेरा सबसे पहला intraday स्टॉक रहेगा आईओसी। इसके अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा रेक्टेंगल पैटर्न हम लोग को क्रिएट होते हुए नजर आ रहा है। स्टॉक बहुत ही अच्छी तरह से खुद को इस पैटर्न के बीचों बीच कंसोलिडेट कर रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये अपने इस लेवल को ब्रेक करता है जहां पर ऑलरेडी ये बहुत बार रेजिस्टेंस फेस कर चुका है, तो उस केस में हम लोग को एक अच्छा खासा intraday मोमेंटम इसके अंदर कैच करने के लिए मिल सकता है, क्योंकि 134 का जो लेवल है वो इसके लिए एज अ एटीएच की तरह भी काम कर रहा है। तो इसीलिए आप लोग इसे जरूर अपने रडार पर रखिएगा। और ट्रेडर्स अगर आप लोगों को भी intraday ट्रेडिंग के अंदर एंट्री लेने में दिक्कत होती है तो आप लोगों के लिए ऑलरेडी मैंने आज सुबह में ही अपने लर्निंग चैनल पर intraday trading guide for beginners नाम से एक वीडियो को अपलोड कर दिया है, जिसके अंदर मैंने बहुत ही ज्यादा डिटेल में आप लोगों को समझाया हुआ है कि कैसे हम लोग किसी भी स्टॉक के अंदर अपने एंट्री को प्लान करते हैं, कैसे हम लोग फेक ब्रेकआउट्स को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, कहां पर हम लोग को अपने ट्रेड से एग्जिट कर जाना चाहिए। तो ये जो वीडियो है वो 35 मिनट की है और इसके अंदर ट्रेडर्स बहुत ही ज्यादा डिटेल में आप लोगों को हर एक चीज के बारे में समझाया गया है। तो मेरा सजेशन यही रहेगा कि अगर आप लोगों को भी intraday ट्रेडिंग के अंदर थोड़ी सी भी दिक्कत आ रही है तो आप लोग प्लीज इस वीडियो को एक बार जरूर चेक कर लीजिएगा कल ट्रेडिंग करने से पहले। इस तरह की वीडियो आप लोगों को पूरे यूट्यूब पर कहीं पर भी देखने के लिए नहीं मिलेगी। अगर आप लोग कोई पेड कोर्स ज्वाइन करते हैं वहां पर भी बहुत ही कम चांसेस है कि ये सारी बातें आप लोगों को सिखाई जाएंगी। तो अभी ट्रेडर्स यहाँ पर ये फ्री में अवेलेबल है, तो आप लोग जरूर जाकर के एक बार चेक कर लीजिएगा। और अगर ट्रेडर्स इस वीडियो पे एक बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स देखने के लिए मिलता है तो फिर नेक्स्ट वीडियो हम लोग chart patterns के ऊपर में बनाएंगे। वैसे ये सारी चीजें भी मैंने इस वीडियो के अंदर इंक्लूड कर दिया है, जो कि आप लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल साबित होगा। और अगर इस वीडियो से ट्रेडर्स आप लोगों को कुछ भी नया चीज सीखने के लिए मिलता है, अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल साबित होता है तो प्लीज आप लोग the market verse learning videos के चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ट्रेडर्स अब यहाँ पर रेगुलरली आप लोगों को लर्निंग वीडियोस भी देखने के लिए मिल जाएंगी। तो चलिए अब हम लोग अपनी एनालिसिस को कंटिन्यू करते हैं। कल के लिए मेरा अगला intraday स्टॉक रहेगा आईईएक्स। इसके अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को इनवर्स कप और हैंडल पैटर्न का फॉर्मेशन होते हुए नजर आ रहा है। स्टॉक बार बार अपने नेकलाइन पर आकर के सपोर्ट लेते हुए भी दिख रहा है। तो ऐसे में कल अगर यहाँ पर हम लोग को ब्रेकडाउन देखने का मौका मिलता है तो एक अच्छा खासा intraday मूव हम लोग इसके अंदर भी कैप्चर कर सकते हैं। कल के लिए मेरा अगला intraday स्टॉक रहेगा बीपीसीएल। बीपीसीएल के अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि ये जो जोन है वो इसके लिए बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का रोल प्ले कर रहा है और पिछले कुछ दिनों से ये लगातार अपने इसी सपोर्ट जोन को ब्रेक करने का ट्राई कर रहा है, लेकिन अभी तक हम लोग को सक्सेसफुल ब्रेकडाउन देखने का मौका नहीं मिला है। तो ऐसे में कल अगर ये अपने सपोर्ट को ब्रेक करता है, इसके नीचे सस्टेन करता है, तो एक अच्छा खासा intraday मूव हम लोग को बीपीसीएल के अंदर भी कैप्चर करने के लिए मिल सकता है। कल के लिए मेरा अगला intraday स्टॉक रहेगा वीआईपी इंडस्ट्रीज। वीआईपी इंडस्ट्रीज के अंदर भी ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को इनवर्स कप और हैंडल पैटर्न का फॉर्मेशन होते हुए नजर आ रहा है। स्टॉक लगातार अपने इस जोन पर जाकर के सपोर्ट लेते हुए भी दिख रहा है। इसके साथ साथ ट्रेडर्स ये भी हम लोग देख सकते हैं कि स्टॉक के अंदर कंटिन्यूअस हम लोग को एक सेलिंग प्रेशर देखने के लिए मिल रहा है, यानी कि स्टॉक के अंदर अभी भी हल्का सा वीकनेस है। फ्राइडे के दिन भी ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि मॉर्निंग सेशन में भले ही यहाँ पर एक अच्छा खासा मोमेंटम हम लोग को बाई साइड में देखने के लिए मिला था, लेकिन उसके बाद से यहाँ पर कंटिन्यूअस एक सेलिंग प्रेशर क्रिएट होते हुए नजर आ रहा है। तो इसीलिए ट्रेडर्स अगर कल ये अपनी सपोर्ट को ब्रेक करता है, इसके नीचे सस्टेन करता है, तो इसके अंदर भी हम लोग को एक अच्छा खासा intraday मूव कैप्चर करने के लिए मिल सकता है। कल के लिए मेरा अगला intraday स्टॉक रहेगा बैंकिंग सेक्टर से, यानी कि एसबीआई बैंक। एसबीआई बैंक के अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को ट्रायंगल पैटर्न क्रिएट होते हुए नजर आ रहा है। स्टॉक के अंदर बहुत ही अच्छा सा कंसोलिडेशन भी देखने के लिए मिल रहा था। फ्राइडे के दिन ट्रेडर्स यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि सॉर्ट ऑफ यहाँ पर एक फेक ब्रेकआउट भी देखने के लिए मिला है और उसके बाद कंटिन्यूअसली यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि एक सेलिंग प्रेशर क्रिएट होते हुए नजर आ रहा है। बैंक निफ्टी भी ट्रेडर्स अपने बहुत ही ज्यादा क्रूशियल लेवल पर आकर के ट्रेड कर रहा है। तो ऐसे में कल अगर बैंक निफ्टी के अंदर हम लोग को एक सेलिंग प्रेशर क्रिएट होते हुए नजर आता है तो फिर हम लोग एसबीआई बैंक के अंदर अपने ट्रेड को इनिशिएट कर सकते हैं, क्योंकि ट्रेडर्स अगर ये अपनी सपोर्ट को ब्रेक करता है तो फिर हम लोग को इसके अंदर एक अच्छा खासा सेलिंग स्ट्रेंथ देखने के लिए मिल सकता है। तो इसीलिए आप लोग इसे भी जरूर अपने रडार पर रखिएगा। लेकिन ट्रेडर्स अगर कल हम लोग को बैंकिंग सेक्टर में बाइंग स्ट्रेंथ देखने के लिए मिलता है तो उस केस में आप लोग आईसीआईसीआई बैंक को भी अपने रडार पर रख सकते हैं, क्योंकि ट्रेडर्स यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि ये जो जोन है वो आईसीआईसीआई बैंक के लिए बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का रोल प्ले कर रहा है। कंटिन्यूअसली ये अपने इसी जोन पर जाकर के रिजेक्शन फेस कर रहा है और इसके साथ साथ ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि अब यहाँ पर हम लोग को एक बहुत ही खूबसूरत सा inverse head and shoulder pattern का फॉर्मेशन होते हुए भी नजर आ रहा है। तो ऐसे में कल अगर यहाँ पर हम लोग को ब्रेकआउट देखने का मौका मिलता है तो एक अच्छा खासा intraday मूव हम लोग इसके अंदर भी कैप्चर कर सकते हैं। तो इसीलिए आप लोग इसे भी जरूर अपने रडार पर रखिएगा, क्योंकि ट्रेडर्स कल बैंकिंग सेक्टर में डेफिनेटली हम लोग को कोई ना कोई मोमेंटम देखने के लिए जरूर मिलेगा। अगर बाइंग मोमेंटम दिखता है तो आईसीआईसीआई बैंक को ट्रेड करेंगे, अगर सेलिंग मोमेंटम दिखता है तो एसबीआई बैंक को ट्रेड करने वाले हैं हम लोग। और अगर आप लोग किसी भी ट्रेड में एंट्री ले लेते हैं तो उसके बाद ट्रेडर्स और भी ज्यादा कंफर्मेशन के लिए अगर आप लोग चाहे तो फिर एचडीएफसी बैंक को भी अपने रडार पर रख सकते हैं। यहाँ पर ट्रेडर्स इसका लेवल्स मैं आप लोगों के लिए नहीं मेंशन कर रहा हूँ, क्योंकि ऑलरेडी दो बैंकिंग स्टॉक्स का intraday analysis मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दिया है। लेकिन यहाँ पर भी आप लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को हेड एंड शोल्डर पैटर्न के साथ साथ ट्रायंगुलर पैटर्न का फॉर्मेशन होते हुए नजर आ रहा है। तो ऐसे में इस स्टॉक के अंदर आइदर हम लोग को ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन दोनों देखने के लिए मिल सकता है। तो लेट्स से कि अगर हम लोग आईसीआईसीआई बैंक के अंदर ट्रेड ले लेते हैं और उसके बाद एचडीएफसी।
बैंक के अंदर भी हम लोग को एक ब्रेकआउट देखने का मौका मिलता है तो वो हमारे लिए एक कंफर्मेशन का काम कर सकता है। लेवल्स मैं इसका आप लोगों के लिए मेंशन नहीं कर रहा हूं, लेकिन अगर आप लोग चाहे तो खुद से इसकी एनालिसिस करके इसके लेवल्स को नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। वीडियो में ट्रेडर्स आगे बढ़ने से पहले मैं चाहूंगा कि अगर अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है और अगर आप लोगों को मेरी एनालिसिस पसंद आ रही है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। बहुत ही ज्यादा मेहनत लगती है ट्रेडर्स आप लोगों के लिए इतने बेहतरीन intraday stocks को खोजने में। इसके साथ साथ ट्रेडर्स मैं चाहूंगा कि अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया हुआ है तो प्लीज चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए अब हम लोग अपने वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। कल के लिए मेरा अगला intraday स्टॉक रहेगा टाटा कंज्यूमर। टाटा कंज्यूमर के अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि ये अपने आप को बहुत ही अच्छी तरह से इस रेक्टेंगल पैटर्न में कंसोलिडेट कर रहा है। स्टॉक के अंदर ऑलरेडी हम लोग को एक बहुत ही सुंदर सा मोमेंटम देखने के लिए मिल चुका है। पिछले बहुत ही ज्यादा दिन से स्टॉक के अंदर हम लोग को एक बाइंग स्ट्रेंथ देखने के लिए मिल रहा था, लेकिन फ्राइडे के दिन यहाँ पर हल्का सा सेलिंग प्रेशर क्रिएट होते हुए नजर आ रहा है। तो ऐसे में ट्रेडर्स कल इस स्टॉक के अंदर भी आइदर हम लोग को ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन दोनों देखने के लिए मिल सकता है, क्योंकि इस तरह के पैटर्न में फिफ्टी फिफ्टी चांसेस होता है किसी भी एक डायरेक्शन में ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन का। लेकिन ट्रेडर्स अगर हम लोग इसको वन डे के टाइम फ्रेम पर एनालाइज करेंगे तो देख सकते हैं कि एक बहुत ही सुंदर सा रैली के बाद में यहाँ पर हम लोग को एक बहुत ही कंफ्यूजिंग कैंडल बनते हुए नजर आ रहा है। इस कैंडलस्टिक पैटर्न को हम लोग स्पिनिंग टॉप या फिर डोजी पैटर्न भी कर सकते हैं। तो इसीलिए ट्रेडर्स अगर इस कैंडल का लो ब्रेक होते हुए हम लोग को नजर आता है कल के दिन, तो डेफिनेटली हम लोग इसके अंदर सेलिंग साइड में अपने ट्रेड को इनिशिएट कर सकते हैं। अगर ये अपने इस कैंडल का हाई ब्रेक करता है तो बाई साइड में भी हम लोग को ग्यारह सौ तीस के ऊपर में एक अच्छा खासा intraday मोमेंटम कैच करने के लिए मिल सकता है। तो इसीलिए ट्रेडर्स आप लोग टाटा कंज्यूमर को भी जरूर अपने रडार पर रखिएगा। कल के लिए मेरा अगला intraday स्टॉक रहेगा इन्फोसिस। इन्फोसिस के अंदर भी ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा आप लोगों को कप और हैंडल पैटर्न का फॉर्मेशन होते हुए नजर आएगा। स्टॉक के अंदर फ्राइडे के दिन हल्का सा हम लोग को बाइंग स्ट्रेंथ भी देखने के लिए मिला था। तो ऐसे में ट्रेडर्स कल भी अगर इस स्टॉक के अंदर यही मोमेंटम देखने के लिए मिलता है और ये ऊपर में आकर के अपने इस क्रूशियल रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट देता है तो फिर हम लोग को इन्फोसिस के अंदर भी एक अच्छा खासा intraday मोमेंटम कैप्चर करने के लिए मिल सकता है। तो इसीलिए आप लोग इसे भी जरूर अपने रडार पर रखिएगा। कल के लिए मेरा अगला intraday स्टॉक रहने वाला है Mahindra and Mahindra. Mahindra and Mahindra के अंदर ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को हेड एंड शोल्डर पैटर्न का फॉर्मेशन होते हुए नजर आ रहा है। ये अपने इस नेकलाइन पर आकर के बार बार सपोर्ट लेते हुए भी दिख रहा है। तो ऐसे में ट्रेडर्स कल अगर ये अपनी इस नेकलाइन को ब्रेक करता है जहां पर ऑलरेडी ये बहुत बार सपोर्ट ले चुका है, तो उस केस में यहां पर भी हम लोग को एक अच्छा खासा intraday फॉल कैप्चर करने का मौका मिल सकता है। तो इसीलिए आप लोग इसे भी जरूर अपने रडार पर रखिएगा। और कल के लिए मेरा अगला intraday स्टॉक रहने वाला है टीवीएस मोटर्स। टीवीएस मोटर्स के अंदर भी ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक खूबसूरत सा हम लोग को हेड एंड शोल्डर पैटर्न का फॉर्मेशन होते हुए नजर आ रहा है। फ्राइडे के दिन यहाँ पर भी हम लोग को सेलिंग स्ट्रेंथ देखने के लिए मिला था। तो ऐसे में कल अगर ये अपनी इस क्रूशियल सपोर्ट का ब्रेकडाउन देता है, इसके नीचे सस्टेन करता है, तो फिर यहाँ पर भी हम लोग को एक अच्छा खासा intraday मोमेंटम कैच करने के लिए मिल सकता है। तो कल के लिए ट्रेडर्स आप लोग इन सारे intraday stocks को अपने रडार पर रख सकते हैं। अपने अपने प्रीफर्ड प्राइस रेंज के अनुसार में आप लोग स्टॉक्स को सिलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन ट्रेडर्स किसी भी स्टॉक में एंट्री लेने से पहले एक बार मैं फिर से आप लोगों को बताना चाहूंगा कि आप लोग लर्निंग वीडियोस चैनल पर जो वीडियो मैंने आज आप लोगों के लिए अपलोड किया है उसे जरूर एक बार देख लीजिएगा। आप लोग इस वीडियो को देखने के बाद में अपना एक जेन्युइन फीडबैक भी जरूर दीजिएगा कि आखिर आप लोगों को ये जो वीडियो है वो कैसी लगी। इसके साथ साथ ट्रेडर्स, अगर आप लोग stockmarket न्यूज से अपडेटेड रहना चाहते हैं तो फिर चैनल की MEMBERSHIP को भी ज्वाइन कर सकते हैं सिर्फ 89 रुपीज पर मंथ के ऑफर प्राइस पर। जितने भी लोग चैनल की MEMBERSHIP को ज्वाइन करते हैं उन सभी लोगों को stock market WhatsApp news group में जुड़ने का मौका मिलेगा, जहां पर पर्सनली मैं हर एक स्टॉक से रिलेटेड न्यूज को शेयर करता हूं। तो आज के लिए ट्रेडर्स बस इतना ही। आई होप आप लोगों को मेरी एनालिसिस पसंद आई होगी। धन्यवाद।